Hello friends, welcome to STEP-UP IAS। स्वागत है आप सभी लोगों का prelims Smasher Series में। आज हम Environment and Ecology का छठा लेक्चर डिस्कस करने जा रहे हैं और जो लेक्चर कोड है वो है P S S E E six. Simple है, prelims Smasher Series Environment and Ecology six. Beginners approach में देखते हैं हम Environment and Ecology के बेसिक्स पे काम कर रहे हैं। इसमें हमने Environment क्या है, इकोलॉजी क्या है डिस्कस कर लिया है। लेवल्स ऑफ इकोलॉजी में हम ऑर्गेनिज्म, पॉपुलेशन और कम्युनिटी को डिस्कस कर चुके हैं। अभी हम इकोसिस्टम को काफी डिटेल में देख रहे हैं। इकोसिस्टम में देखिए, आज हम टाइप्स ऑफ इकोसिस्टम की बात करने वाले हैं। इसके पहले हम इकोसिस्टम क्या है और उसके फंक्शंस क्या हैं, जैसे कि इकोलॉजिकल पिरामिड और न्यूट्रिएंट साइकिल, ये सब हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। आज हम टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम की बात करेंगे। इसके अलावा हम aquatic ecosystem, wetland ecosystem, mangrove ecosystem और कोरल इकोसिस्टम को भी डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आइए, नोट्स आपको कैसे बनानी है आप जानते हैं। आप अपनी नोट्स को, अपनी शीट्स को चार या पांच हिस्सों में डिवाइड करेंगे, छोटा छोटा लिखेंगे ताकि रिविजन करने में आसानी हो। यह है इंस्टीट्यूशनल इन्फॉर्मेशन। आप सभी लोग हमें अप्रोच कर सकते हैं पर्सनल गाइडेंस के प्रोग्राम के लिए। यह है कोर्स डायरी जिस पर आपके कोच आपकी तैयारी करवाते हैं, और ये है टाइम मैनेजमेंट डायरी जिस पर आपको काम करना होता है। If you can afford you must join that program, if you can not we are doing a lot of things for you people. अगर आपको डिटेल में इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप इन नंबर्स पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। चलिए, आज जब हम बात कर रहे हैं types of ecosystem, terrestrial ecosystem की, तो हम देखेंगे tundra, taiga, temperate forest, desert, rain forest और ग्रासलैंड। इनके बारे में डिटेल में बात की जाएगी। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम क्या होता है। टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम एक ऐसा इकोसिस्टम है जो केवल बायोम्स में ही पाया जाता है। मैं आपको एक चीज क्लैरिफाई करना चाहूंगा कि जब आज हम टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम की बात कर रहे हैं तो हमें बायोम डिस्कस करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, जो कि इससे बड़ा कॉन्सेप्ट होता है। देखिए, बायोम क्या है पहले तो मैं आपको यही बता देता हूँ। देखिए, बायोम एक ऐसा एरिया होता है जहां पर सिमिलर क्लाइमेट पाया जाता है, प्लांट्स और एनिमल्स भी एक तरीके के ही पाए जाते हैं। जैसे मान लीजिए ये एक एरिया है, यहाँ पर जो टेम्परेचर पाया जाएगा वो इस पूरे एरिया में यूनिफॉर्म तरीके से पाया जाएगा। तो जो प्लांट्स और एनिमल्स यहाँ पाए जाएंगे वही यहाँ भी पाए जाएंगे। तो इस पूरे एरिया को हम एक बायोम बोल देते हैं। एक बायोम के अंदर कई तरीके के इकोसिस्टम पाए जा सकते हैं। एक चीज आप और ये ध्यान रखिए कि कोई भी प्लांट या एनिमल अगर किसी बायोम में पाया जाता है तो अपने बायोम से काफी एडाप्टेड होता है, उस एरिया में वो आसानी से रह सकता है। इसके अलावा अगर दो बायोम सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक के हैं, सपोज करिए एक एरिया यहाँ पर है जहाँ का जो टेम्परेचर है वो 35 डिग्री सेल्सियस है और एक जगह यहाँ पर है, यहाँ पर भी जो टेम्परेचर है वो 35 डिग्री सेल्सियस है और बारिश 150 सेंटीमीटर होती है, यहाँ पर भी बारिश 150 सेंटीमीटर होती है। तो जो प्लांट्स और एनिमल्स यहाँ पाए जाएंगे वही यहाँ पर भी पाए जाएंगे। तो ये बायोम का कैरेक्टरिस्टिक होता है। अगर स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक वाले दो एरिया हैं, सेम कैरेक्टरिस्टिक वाले दो एरिया हैं, तो प्लांट्स और एनिमल्स सेम तरीके के पाए जाएंगे दोनों बायोम में। अब मैं आपको ये क्लियर कर देता हूँ कि जब हम यहाँ पर टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम पढ़ रहे हैं तो आखिर हम बायोम की स्टडी क्यों नहीं करेंगे। देखिए, मैं आपको एक चीज क्लियर करता हूँ कि जो बायोम होती है इसकी स्टडी हम दो बेसिस पे करते हैं। बायोम में हम स्टडी करते हैं फ्लोरा और फौना की, फ्लोरा एंड फौना की। फ्लोरा का मतलब प्लांट्स और फौना का मतलब होता है एनिमल्स। और इनकी स्टडी हम किस बेसिस पे करते हैं? इनकी स्टडी हम करते हैं टेम्परेचर और प्रेसिपिटेशन के बेसिस पे, टेम्परेचर और प्रेसिपिटेशन के बेसिस पे। अब देखिए, फ्लोरा और फोना की स्टडी की जा रही है टेम्परेचर और प्रेसिपिटेशन के बेसिस पे। तो आइए बात करते हैं कि फ्लोरा और फोना कहाँ पाए जा सकते हैं। मतलब कि पेड़ पौधे और जानवर दो जगह पे पाए जा सकते हैं, या तो वो लैंड पे पाए जाएंगे या फिर वाटर में। लैंड की बात करें मतलब कि टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम, और वाटर की अगर हम बात करते हैं तो एक्वेटिक इकोसिस्टम। अब फ्लोरा और फोना लैंड और वाटर दोनों जगह पे पाए जा सकते हैं, लेकिन बायोम जो है वो वाटर में नहीं पाया जा सकता। कारण क्या है? कारण मैं आपको ये बताता हूं, क्योंकि टेम्परेचर जो होता है वो वाटर में उसका वेरिएशन बहुत कम होता है। मतलब कि जो टेम्परेचर आपको इंडियन ओशन का मिलेगा मोस्ट प्रोबेबली वही टेम्परेचर आपको अटलांटिक ओशन का भी मिलेगा, ठीक है। तो जो टेम्परेचर वेरिएशन है बहुत कम होता है। प्रेसिपिटेशन का फर्क जो होता है वो वाटर में यानी कि एक्वेटिक इकोसिस्टम में पड़ता नहीं है, क्योंकि वो तो वैसे ही पानी है, बारिश कम हो या ज़्यादा हो कोई फर्क नहीं पड़ता। यानी कि टेम्परेचर और प्रेसिपिटेशन का जो वेरिएशन हमें देखने को मिलता है वो केवल लैंड पे यानी कि एक्वेटिक इकोसिस्टम पे देखने को मिलता है। इस वजह से जो बायोम का क्लासिफिकेशन है वो वाटर यानी कि एक्वेटिक इकोसिस्टम में नहीं किया जाता, बायोम का क्लासिफिकेशन केवल टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में किया जाता है। यानी कि अगर हम टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम की स्टडी कर रहे हैं, एक्चुअली में हम बायोम की स्टडी कर रहे हैं। तो हम टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम को डिस्कस करने के बाद बायोम को डिस्कस नहीं करेंगे, क्योंकि दोनों चीजें बिल्कुल सेम है। अब टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम या फिर बायोम में हम छह क्लासिफिकेशन करते हैं, tundra biome, taiga biome, temperate forest, tropical rain forest, grassland और डेजर्ट। तो आइए एक एक करके हम इनको डिस्कस करते हैं। थोड़ा सा डिफरेंशिएशन हम कर लेते हैं टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम और एक्वेटिक इकोसिस्टम में। देखिए, टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम जो होता है वहां पर वाटर की कमी हमें देखने को मिलती है। हालांकि पानी तो वहां भी होगा, अगर पानी नहीं होगा तो फिर फ्लोरा और फौना डेवलप नहीं कर पाएंगे, लेकिन वाटर जो है वो एक्वेटिक इकोसिस्टम में बहुत सारा होता है, लेकिन टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में जो है वो वाटर एक लिमिटिंग फैक्टर होता है। पानी जहां ज्यादा है वहां पर अच्छी ग्रोथ होगी, जहां पानी कम है वहां पर फ्लोरा और फौना की कमी देखने को मिलेगी। तो वाटर एक लिमिटिंग फैक्टर है टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में, ना कि एक्वेटिक इकोसिस्टम में। अब आइए बात करते हैं कि जो टेम्परेचर फ्लक्चुएशन होता है वो टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में काफी ज्यादा होता है, जबकि एक्वेटिक इकोसिस्टम में इसका फ्लक्चुएशन बहुत कम देखने को मिलता है। ये मैंने आपको पहले ही बता दिया। इसके अलावा लाइट की जो अवेलेबिलिटी है वो टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में बहुत ज्यादा होती है, एक्वेटिक इकोसिस्टम में कम होती है। पानी में या फिर ओशंस में एक लिमिट के बाद जो सनलाइट है वो जा नहीं पाती, इसी की बेसिस में हम इनको क्लासीफाई करते हैं फोटिक जोन और अफोटिक जोन में। इसको हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे भी। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट बात है, जो गैस की अवेलेबिलिटी है वो भी टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में ज्यादा होती है कंपैरिजन टू एक्वेटिक इकोसिस्टम। आगे बढ़ते हैं, टुंड्रा बायोम की बात करते हैं। देखिए, टुंड्रा बायोम जो है या फिर जो इकोसिस्टम है वो दो चीजों में क्लासीफाई किया जा सकता है, आर्कटिक टुंड्रा और अल्पाइन टुंड्रा। आर्कटिक टुंड्रा को आर्कटिक टुंड्रा क्यों कहा जाता है? देखिए, हमारी अर्थ पर जो लाइंस खींची गई हैं, इमेजिनरी लाइंस हैं, उनको हम दो इंपॉर्टेंट लाइंस हैं, एक है आर्कटिक सर्कल और दूसरा होता है अंटार्कटिक सर्कल। आर्कटिक सर्कल हमारे नदर्न हेमिस्फीयर में पाया जाता है, जबकि अंटार्कटिक सर्कल सदर्न हेमिस्फीयर में होता है। तो आर्कटिक सर्कल के ऊपर का ऐसा एरिया जो एक तरीके का टेम्परेचर और प्रेसिपिटेशन का कैरेक्टरिस्टिक रखता है, उसे हम टुंड्रा बायोम कह दिया करते हैं। इसके अलावा आप एक बात और ध्यान दीजिए कि हमें साउथ वाले एरिया में, यानी कि अंटार्कटिक सर्कल के उस तरफ टुंड्रा बायोम नहीं मिलता है। कारण क्या है? क्योंकि वहां पर लैंड अवेलेबल नहीं है। जो कोई एरिया है भी वो केवल बर्फ से जमा हुआ है, तो वहां पर कोई भी प्लांट और एनिमल नहीं पाए जाते हैं, except a few, those are not very significant. तो इस वजह से टुंड्रा बायोम केवल नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में पाया जाता है, इस चीज को बिल्कुल याद रखिएगा। अब बात करते हैं अल्पाइन टुंड्रा की। अल्पाइन टुंड्रा, जैसे देखिए जो कैरेक्टरिस्टिक टेम्परेचर और प्रेसिपिटेशन का हमें नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आर्कटिक सर्किल के उस तरफ मिलता है, नॉर्थ की तरफ मिलता है, बिल्कुल वही टेम्परेचर और प्रेसिपिटेशन का वेरिएशन जब हम माउंटेन्स पे चढ़ते हैं तो हमें मिलता है। नॉर्मल लैप्स रेट की वजह से जब हम हाइट पर बढ़ना शुरू करते हैं तो जो टेम्परेचर है वो गिरना शुरू हो जाता है, टेम्परेचर लोअर होने लगता है। एक लिमिट ऐसी आती है कि बिल्कुल वही कैरेक्टरिस्टिक हमें माउंटेन्स में मिलने लगते हैं जो कैरेक्टरिस्टिक हमें मिलते हैं आर्कटिक सर्कल के उस तरफ टुंड्रा बायोम में। तो ऐसा एरिया जो पहाड़ों पर बिल्कुल वही कैरेक्टरिस्टिक रखता है जो कि आर्कटिक सर्कल में हमें देखने को मिलता है, उसे हम अल्पाइन टुंड्रा कह दिया करते हैं। ठीक है, तो अल्पाइन टुंड्रा पहाड़ों पर पाया जाएगा। ये है रॉकीज का एरिया, ये है एंडीज का, ये हिमालय का एरिया है। यहाँ पर पहाड़ों पर हमें अल्पाइन टुंड्रा का एरिया देखने को मिल जाता है। तो ये बातें तो मैंने आपको बता दी टुंड्रा जो हमारा बायोम है उसका क्लासिफिकेशन। यहाँ पर कौन से प्लांट्स और एनिमल्स पाए जाते हैं वो देख लेते हैं। स्नोवी आउल हमें देखने को मिल जाएगा। कैरिबू की बात कर लेते हैं। देखिए वहां पर बारिश बहुत कम होती है तो हमें मॉसेस और लाइकेंस ही देखने को। लोकेशन देखिए कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। ये नॉर्थ अमेरिका, यूरोप और साइबेरिया के रीजन में पाए जाते हैं। डिस्क्रिप्शन ये है कि अर्थ के वन फिफ्थ एरिया पे हमें टुंड्रा बायोम देखने को मिलता है। प्लांट्स में देखिए बारिश होती नहीं है तो पेड़ पौधे ज्यादा उगेंगे नहीं। लाइकेंस, मॉसेस, ग्रासेस और सजेस हमें देखने को मिल सकती हैं। ट्रीज बिल्कुल नहीं पाए जाते टुंड्रा बायोम में, पेड़ आपको नहीं मिलेंगे। परमाफ्रॉस्ट रीजन होता है, साल में लगभग हर समय यहाँ पर बर्फ जमी होती है। दो तीन महीनों के लिए बर्फ पिघलती है तो वहां पर छोटी छोटी घासें उगाती हैं और बहुत ही प्यारे प्यारे फूल उगाते हैं। तो देखिए इन घासों को खा सकते हैं ऐसे जानवर, वही वहां पर पाए जाएंगे। और जो एनिमल्स पाए भी जाएंगे उनकी खाल बहुत मोटी होगी ताकि वो अपने आप को उस ठंड से बचा सकें। इसके अलावा उनकी शरीर पर बाल बहुत ज्यादा होंगे ताकि वो अपने आप को सर्दी से बचा सकें, जैसे कि आर्कटिक फॉक्स और पोलर बियर हमें वहां देखने को मिल सकता है। यह है टुंड्रा का रीजन। और भी प्लांट्स और एनिमल जैसे कि स्नोवी आउल हमें वहां देखने को मिल जाएगा। करीबू एक हिरन की प्रजाति होती है, थोड़ी बहुत जो घासें उगती हैं ये उसको खाता है, that's why ये वहां पाया जाता है। साइबेरियन लाइनेक्स, ये बिल्ली की एक प्रजाति होती है जो कि साइबेरिया के एरिया में पाई जाती है। कॉटन प्लांट्स छोटे छोटे पौधे उगाते हैं, रुई की तरह उन्हें कॉटन प्लांट्स बोला जाता है। इसके अलावा लाइकेंस हमें पत्थरों पर देखने को मिल जाएंगे। Siberian sorry yellow tundra flower हमें देखने को मिलता है, वहां पर छोटे छोटे पीले पीले फूल देखने को मिलते हैं। जब भी बर्फ वहां पिघलती है तो ये फूल वहां पर हमें दिखाई पड़ जाते हैं। तो ये टुंड्रा प्लांट्स और एनिमल्स के बारे में मैंने आपको बता दिया। अब आइए टैगा की बात करते हैं। टैगा का ये जो रीजन है, ये टुंड्रा के नीचे वाला जो रीजन है उसे हम टैगा का रीजन बोलते हैं। ये कनाडा, यूरोप, एशिया और यूनाइटेड स्टेट्स के रीजन में पाया जाता है। डिस्क्रिप्शन ये है कि यहाँ पर कॉनिफेरस फॉरेस्ट पाए जाते हैं। कॉनिफेरस फॉरेस्ट का मतलब ये है कि जिनका ऊपरा सिरा जो होता है वो नुकीला होता है। नुकीला इसलिए होता है ताकि अगर बर्फ गिरे तो ये यहाँ से फिसल जाए और इनकी टहनियों को या पत्तों को ये तोड़ ना दे। तो इस एटमॉस्फेयर में इन्होंने खुद को एडॉप्ट कर लिया है, इस वजह से यहाँ पर कॉनिफेरस फॉरेस्ट पाया जाता है।
इसके अलावा काफी पतले पेड़ पाए जाते हैं, क्लोज होते हैं एक दूसरे के, घने पेड़ पाए जाते हैं। एक बात और भी आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर भी मॉसेस और लाइकेन्स हमें देखने को मिल जाते हैं। अब देखिए, मॉसेस एक तरीके की डियर फैमिली की प्रजाति है जो कि यहाँ पर पाई जाती है। यूरेशियन बीवर, उदबिलाव की एक प्रजाति भी हमें यहाँ देखने को मिल जाती है टैगा के रीजन में। टैगा के रीजन में हमें लाइनेक्स भी देखने को मिल जाता है जो कि बिल्ली की प्रजाति है। इसके अलावा वॉल्वरीन जो कि यूएसए में पाया जाता है, कनाडा में पाया जाता है, ये एक मैमल है जो पाया जाता है। इसके अलावा रेड थ्रोटेड लून एक वाटर बर्ड है जो हमें इस रीजन में देखने को मिल जाती है। हेमलॉक एक जहरीला पौधा होता है जो कि हमें टैगा के रीजन में ही देखने को मिलता है। लार्ज निडल एक ऐसा पौधा है जिसकी पत्तियां बहुत ही नुकीली होती हैं, बिल्कुल सुई की तरह होती हैं, ताकि अपने आप को ये बर्फ से बचा सके। इसके अलावा हमें पेड़ों पर भी लाइकेन्स देखने को मिल सकते हैं इस रीजन में। अब बात करते हैं टेम्परेट फॉरेस्ट की। टेम्परेट फॉरेस्ट देखिए ऐसा एरिया होता है जो मानसून वाले रीजन में पाया जाता है। ये ऑटम रीजन में यानी पतझड़ के रीजन में अपनी पत्तियों का कलर बदलने लगते हैं, पीली हो जाती हैं इनकी पत्तियां, ठंडियों में ये पत्तियां गिर जाती हैं और अगेन स्प्रिंग सीजन में यानी कि बसंत ऋतु में इनकी पत्तियां फिर से वापस आ जाती हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको कई तरीके के पेड़ पौधे देखने को मिल सकते हैं। वो सभी पेड़ अगर आप दिल्ली के रीजन में रहते हैं, नॉर्थ एरिया में जो भी पौधे आप जानते हो जैसे कि नीम, बबूल, बरगद, ये सारे ही पेड़ आपको इस रीजन में देखने को मिल सकते हैं। एक बात का आप ध्यान दीजिएगा कि आपको टेम्परेट फॉरेस्ट को आप टेम्परेट डेसिडुअस फॉरेस्ट भी कह सकते हैं, पतझड़ वन भी कह सकते हैं। यहाँ पर सैंडलवुड भी पाया जाता है, सैंडलवुड भी पाया जाता है। हम जनरली चूंकि हमारे एरिया में सैंडलवुड पाया नहीं जाता, हम जनरली इस पेड़ को नहीं देख पाते, तो इस वजह से यूपीएससी जब क्वेश्चन पूछती है तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं। हम इसे कई बार ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में लगा दिया करते हैं, ठीक है, तो ये गलत हो जाता है। आप देखिए टेम्परेट जो फॉरेस्ट है, टेम्परेट डेसिडुअस फॉरेस्ट है, आप इसको दो हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं, temperate dry deciduous forest, dry deciduous forest और मॉइस्ट डेसिडुअस फॉरेस्ट। टेम्परेचर का जो वेरिएशन है, सॉरी जो प्रेसिपिटेशन का वेरिएशन है मैं आपको बता देता हूं। अगर जो बारिश है वो 120 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर के बीच में है तो इस रीजन में हमें टेम्परेट फॉरेस्ट देखने को मिल जाते हैं। तो अगर बारिश 120 सेंटीमीटर से 150 सेंटीमीटर है तो हम उस रीजन में टेम्परेट ड्राई डेसिडुअस फॉरेस्ट देख लेते हैं। जबकि यही वेरिएशन अगर 150 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर के बीच में है तो हम यहाँ पर मॉइस्ट डेसिडुअस फॉरेस्ट देख सकते हैं। अब आपके लिए एक सवाल है, आपको ये बताना है कि इंडिया में क्या ज्यादा पाया जाता है, ड्राई डेसिडुअस फॉरेस्ट या फिर मॉइस्ट डेसिडुअस फॉरेस्ट। इस पर यूपीएससी एक बार क्वेश्चन पूछ चुकी है। इस सवाल का जवाब आप हमें कमेंट बॉक्स में दीजिए कि इंडिया में कौन सी जो प्रजाति है वो बहुतायत में पाई जाती है, टेम्परेट ड्राई डेसिडुअस फॉरेस्ट या फिर टेम्परेट मॉइस्ट डेसिडुअस फॉरेस्ट। अगर हम जानवरों की बात करें तो यहाँ पर हमें व्हाइट टेल्ड डियर देखने को मिल सकता है, रकून भी हमें देखने को मिल सकता है। इसके अलावा grey squirrel, black bear, wild turkey, maple, American beech और ओक के पौधे भी हमें इस रीजन में देखने को मिल जाते हैं। अब आइए बात करते हैं ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट की। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट जो है वो एक तो देखिए हमारी अर्थ है, यहाँ पर सेंटर से इक्वेटर जाता है, यहाँ पर है Tropic of Cancer and that is Tropic of Capricorn. इसके बीच का जो रीजन है यहाँ पर हमें ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट देखने को मिल जाते हैं। एक्चुअली में इक्वेटर के आसपास का जो एरिया होता है वहाँ बारिश बहुत ज़्यादा होती है, that's why वहाँ पर हमें रेन फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं। रीजन है America, Asia, Pacific island, Australia, New Zealand और अफ्रीका के रीजन में हमें ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट मिल सकते हैं। डिस्क्रिप्शन ये है कि दो तरीके के रेन फॉरेस्ट होते हैं, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट और टेम्परेट रेन फॉरेस्ट। कई बार जो टेम्परेट रीजन है, यानी कि ये जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और कैप्रिकॉन है, इसके नीचे वाले रीजन में भी हमें रेन फॉरेस्ट देखने को मिल जाते हैं, तो उसे हम कह देते हैं टेम्परेट रेन फॉरेस्ट। प्लांट्स में हमें vines, palm tree, orchid, ferns, ये सारे पौधे मिल जाएंगे। एनिमल्स में हमें स्नेक और बर्ड्स वगैरह देखने को मिल सकती हैं। देखिए ये ग्रीन विंग्ड मकाऊ है, ये एक तोते की प्रजाति होती है जो हमें रेन फॉरेस्ट में मिल जाती है। जंगल पाइथन, अजगर भी हमें देखने को मिल सकते हैं इस एरिया में। अब देखिए यहाँ पर जो पौधे होते हैं वो सनलाइट के लिए आपस में कॉम्पिटिशन करते हैं, that's why इनकी हाइट बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। बहुत ज़्यादा घने जंगल होते हैं, सनलाइट आसानी से मिल नहीं पाती है, तो सनलाइट को पाने के लिए पौधे अपने लंबाई को बढ़ाना शुरू कर देते हैं। ठीक है, पेरीफाइट्स भी इस एरिया में ज़्यादा पाए जाते हैं। ऐसे पौधे जो बड़े पौधों के ऊपर घेर लेते हैं और उन्हीं पर अपना जीवन यापन करते हैं, उन्हें हम पेरीफाइट्स बोल दिया करते हैं। इसके अलावा देखिए चिंपाजी हमें इस रीजन में देखने को मिल सकता है। फ्लाइंग ड्रैगन, ये छिपकली की एक प्रजाति है जो कि ऑस्ट्रेलिया के रीजन में पाई जाती है। इसके अलावा कैफीबारा, ये सबसे बड़ा जीवित रॉडेंट है। रॉडेंट का मतलब होता है चूहे की प्रजाति, बहुत बड़ा ये चूहे जैसा एक जानवर है, इसे कैपीबारा के नाम से जाना जाता है। तो ये हमें रेन फॉरेस्ट में देखने को मिल सकता है। बम्बू, बनाना ट्री, देखिए आप कंफ्यूज हो सकते हैं कि बनाना जो है वो रेन फॉरेस्ट में कहाँ मिलता है, क्योंकि ये हमारे रीजन नॉर्थ इंडिया में भी देखने को मिल जाता है, तो ये तो रेन फॉरेस्ट का एरिया नहीं है। लेकिन जो बनाना है वो बहुतायत में रेन फॉरेस्ट में ही मिलता है। इसके अलावा ऑर्चिड के पौधे भी हमें रेन फॉरेस्ट में ही मिल जाते हैं। तो क्वेश्चन यूपीएससी कई बार पूछ लेती है कि कौन सा पौधा कहाँ पाया जाता है, तो आपको थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए। अब वही ग्रासलैंड की बात करते हैं। लोकेशन हर कॉन्टिनेंट पे लगभग आपको ग्रासलैंड देखने को मिल सकता है एक्सेप्ट अंटार्कटिका। ग्रासलैंड बहुत बड़ा ओपन स्पेस होता है जहां पर पेड़ नहीं पाए जाते, बहुत कम पाए जाते हैं। पेड़ जो पाए भी जाते हैं वो केवल नदियों के किनारे ही पाए जाते हैं, बाकी एरिया में आपको केवल घास देखने को मिलती है। प्लांट्स में आपको सैल्विया, ओट्स, वीट, बार्ले, ये सारी चीजें देखने को मिल जाएंगी। एनिमल्स में आपको जेब्रा और बिसन देखने को मिल सकता है। जेब्रा यहाँ पर आप देख सकते हैं, बिसन, अमेरिकन बिसन, ये एक बोवाइन की प्रजाति हो सकती है कहा जाता है। आप इसे बफेलो भी कह सकते हैं, ये बफेलो की कैटेगरी का जानवर होता है, इसे बिसन भी कहा जाता है। अब देखिए कुछ ग्रासलैंड्स और प्लांट्स और एनिमल्स में आपको और बता देता हूँ, जैसे कि ब्राउन हाइना एक लकड़बग्घा है जो कि ग्रासलैंड में पाया जाता है, अफ्रीका वगैरह में काफी पाया जाता है। मैंने क्वेश्चन भी पूछा था, अफ्रीका में इनका कॉम्पिटिशन होता है लायंस से अपनी प्रे के लिए, शिकार के लिए। जिराफ पाया जाता है, घासों को चूंकि यही खा सकता है। ब्लैक टेल्ड प्रेरे डॉग आपको वहां देखने को मिल सकता है। एक कोन फ्लावर आपको देखने को मिल सकता है, ये डैसी प्रजाति का पौधा होता है, या आप यूं कह सकते हैं सनफ्लावर फैमिली का एक पौधा होता है, कोन फ्लावर इसको कहते हैं।
वहां पर आप व्हीट भी देख सकते हैं। साथ ही साल्विया एक फ्लावर की प्रजाति होती है, काफी खूबसूरत होती है, अट्रैक्टिव होती है, वो भी हमें ग्रासलैंड में देखने को मिल जाती है। ठीक है, अब आइए बात करते हैं डेजर्ट फॉरेस्ट की। डेजर्ट में नॉर्थ और South America, Africa, Middle East, Australia, Asia, लगभग हर जगह डेजर्ट हमें देखने को मिल जाते हैं। ये ऐसा एरिया होता है जहां पर जो प्रेसिपिटेशन होता है वो दस इंचेस से भी कम होता है पूरे साल में। जो प्लांट्स हैं एक्चुअली में कैक्टस यहाँ बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। स्मॉल बुशेस, शॉर्ट ग्रासेस, छोटी छोटी घासें आपको देखने को मिल सकती हैं इस एरिया में। एनिमल्स की बात करें तो इंटेंस हीट और वाटर की कमी बहुत ज़्यादा होती है, इस वजह से ऐसे ही जानवर पाए जाएंगे जो कि इस हीट को बर्दाश्त कर सकें या फिर पानी की कमी को भी बर्दाश्त कर, आ, कर सकें। अब देखिए कैमल आपको नहीं बताया जाएगा, कैमल तो आप वैसे ही गेस कर लेंगे और यूपीएससी पूछे भी, भी नहीं। देखिए ये जिला मॉन्स्टर है जो कि एक छिपकली की प्रजाति है, ऐसे रीजन में पाई जाती है। साथ ही साइड विंडर एक सांप की प्रजाति है, ये हमें देखने को मिल जाती है कहाँ पर, डेजर्ट रीजन में। इसके अलावा लैपेट फेस्ड वल्चर आपको वहां देखने को मिल सकता है। थॉर्नी डेविल ये भी ऑस्ट्रेलिया के रीजन में पाया जाता है डेजर्ट्स में। छिपकली की एक प्रजाति ये भी है। कैक्टस रेन एक छोटी सी चिड़िया है, ये पाई जाती है। हैरी ओल्ड मैन कैक्टस, बहुत मतलब बाल जैसी प्रजा सिम्टम्स इसको देखने को मिल जाते हैं इस कैक्टस पे। इसके अलावा सगौरो कैक्टस, कैक्टस की जो भी प्रजातियां आपको मिल जाएंगी, इतना ध्यान देने वाली बात नहीं हो, कैक्टस ही पूछेंगे, इतने वेरिएशंस आपसे नहीं पूछेंगे। पर जो हमारा डिस्कशन है वो समाप्त होता है। लास्ट सेक्शन में जो मैंने एक सवाल आपसे पूछा था उसका सही जवाब है वो है ऑप्शन सी। देखिए सवाल ये था कि सक्सेशन के दौरान ग्रासलैंड में जो पेड़ हैं वो ग्रासेस को रिप्लेस नहीं करते, कारण क्या है? कारण है वहां पर लैक ऑफ वाटर, पानी की कमी होती है और आग भी बहुत लगती है, तो अगर पेड़ उगना भी चाहते हैं तो उग नहीं पाते हैं, जल जाते हैं, जबकि ग्रासेस सर्वाइव कर जाती हैं। ठीक है, तो आज जो मैंने सवाल पूछा है आप उसका जवाब दीजिएगा कि इंडिया में बहुतायत में क्या पाया जाता है, ड्राई डेसिडुअस फॉरेस्ट या फिर मॉइस्ट डेसिडुअस फॉरेस्ट। अगर आपने इस चैनल को ऑलरेडी सब्सक्राइब कर लिया है बहुत अच्छी बात है, नहीं किया है तो कर लीजिएगा अगर यूजफुल लगे तो। साथ ही आप इन लेक्चर्स को शेयर कर सकते हैं ताकि और लोगों को इसका बेनिफिट मिल जाए। Thanks for watching this discussion, thanks a lot.